Hello everyone, welcome to ixamBee. Student, बहुत स्वागत है आप सभी का ixamBee के इस प्लेटफॉर्म में to make your preparation 50% faster. So मेरा नाम है Kailash Tiwari, ex CFO Union Bank of India. So दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पहली बार एक स्पेशलिस्ट कैडर की रिक्रूटमेंट लेकर आया, वो भी रेगुलर बेसिस पे, मतलब कि regular government job in SBI, और वो भी किन स्टूडेंट्स के लिए, आईटी स्टूडेंट्स के लिए। सो, इसकी जो last date of form filling थी पहले वो थी फोर्थ ऑफ अक्टूबर 2024, यानी कि कल। बट आप देखेंगे कि अभी इसको एक्सटेंड कर दिया गया है, और एक्सटेंड कब तक के लिए कर दिया गया, फोर्टीन ऑफ अक्टूबर 2024 में। तो जनरली एक्सटेंड कब किया जाता है, दो ही कंडीशन होती है। पहली कंडीशन होती है कि अगर कुछ टेक्निकल इशू आ गया है वेबसाइट पे, तो जनरली आईबीपीएस जितनी भी एग्जामिनेशन आता है उसमें बहुत कम ही टेक्निकल इश्यूज आते हैं। और सेकंड मेजर इंपॉर्टेंट रीजन होता है कि जब किसी भी फॉर्म में बहुत कम एप्लीकेशंस आती हैं तो ये बहुत बहुत पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे एप्लीकेशंस बहुत कम आई होंगी, क्योंकि हमने पहले भी देखा है बहुत सारे ऐसे एग्जामिनेशन हैं जो स्पेशलिस्ट कैडर में होते हैं और वहाँ पे एप्लीकेशंस कम आती हैं, चाहे वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का हो। और क्योंकि आप सभी को पता है बीटेक आईटी स्टूडेंट जो होते हैं जनरली वो प्राइवेट सेक्टर में, और क्या होता है कि इतनी अवेयरनेस भी नहीं होती, इतना उनका लगाव भी नहीं होता कि गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की तरफ, ये भी एक बड़ा रीज़न हो सकता है। सो अभी क्या है, इसके जो एग्जामिनेशन की डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई है, फोर्टी, सॉरी एप्लीकेशन की डेट एक्सटेंड कर दी गई है, और जो प्रिंटिंग ऑफ एप्लीकेशन है वो भी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर कर दिया गया है, यानी कि एग्जामिनेशन भी कहीं ना कहीं बाद में ही होगा जो पहले अक्टूबर में मेंशन किया गया था। सो अब जिन स्टूडेंट ने अप्लाई किया है, जो अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए ये टाइम है कि उनको थोड़ा सा और टाइम मिल गया फॉर एग्जामिनेशन। और बाकी जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक नहीं किया था, कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि जिन्होंने करना तो था बट अपने काम में बिजी रह गए या किसी भी ऑफिस वर्क में बिजी रह गए और लास्ट टाइम भूल गए थे। तो अभी आपके पास टाइम है, अब आप आज ही फिल कर लीजिए, लास्ट डेट का वेट मत कीजिएगा। तो क्या है, क्योंकि ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। क्यों अपॉर्चुनिटी अच्छी है? क्योंकि फ्रेशर्स के लिए लगभग 800 वैकेंसीज है, 784 असिस्टेंट मैनेजर सिस्टम की पोस्ट पे, जे एम जी एस वन जिसको हम असिस्टेंट मैनेजर बोलते हैं। तो जो एस बी आई में पी ओ होते हैं, जो आप सभी को पता होगा कि हम फेमस कहते हैं कि S B I P O मतलब एक ऐसा देखा जाता है कि बहुत बड़ी पोस्ट है, बहुत बड़ी गवर्नमेंट जॉब है। तो ये सेम ग्रेड होता है जे एम जी एस वन, बस ये स्पेशलिस्ट ऑफिसर होगा। तो एस बी आई पी ओ वाली ही पोजीशन है, सैलरी वही सारी कुछ है, बट यहाँ पे क्या है, पोजीशन कैसी है, स्पेशलिस्ट ऑफिसर की है। तो आप देखेंगे यहाँ पे सैलरी मेंशन की है 18.67 लाख का पैकेज है। तो ये फ्रेशर्स के लिए किसी भी प्राइवेट कंपनी से तो ज़्यादा ही होगा। आप किसी से भी कंपेयर कर सकते हैं जो रेगुलर हमारी मेजर कंपनीज है, चाहे टी सी एस है, इन्फोसिस है, ओरेकल है, उनसे अच्छा पैकेज फ्रेशर को यहाँ पे मिल सकता है। तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जो भी आईटी स्टूडेंट है इसको मिस ना करें। क्वालिफिकेशन मैंने पहले ही बताया था आपको, बीटेक या फिर BE in computer science, computer science engineering, software engineering, IT, electronics and engineering equivalent degree है तो आप इसमें एलिजिबल है। एमसीए एमटेक है तो भी आप एलिजिबल है। अदर क्वालिफिकेशन प्रीफर्ड है और एसेंशियल नहीं है। ओके, एग्जामिनेशन पैटर्न आप देखिए बहुत डिफिकल्ट नहीं होने वाला है। ये बात आप समझिए कि एस बी आई पी ओ जितना डिफिकल्ट एग्जामिनेशन यहाँ पे नहीं होगा। सिर्फ रीजनिंग के 15 क्वेश्चन है, क्वांट्स के 15 क्वेश्चन, इंग्लिश के 20 क्वेश्चन और जनरल आईटी के 60 क्वेश्चन। तो मतलब आप देखिए बाकी में सिर्फ इतना ही वेटेज है और ओवरऑल रिटर्न का भी आप वेटेज देखेंगे ना सेवेंटी परसेंट है। जो आपकी IT knowledge है उसी का मैक्सिमम पार्ट है सिक्सटी मार्क्स का, बाकी फोर्टी मार्क्स तो आपके क्वांट चीजें इंग्लिश से है तो वो भी कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं होगा। तो मतलब आप समझ सकते हैं कि जैसे आपके किसी भी प्लेसमेंट के लिए एग्जामिनेशन होता है वैसा ही एग्जामिनेशन होने वाला है। इंटरव्यू का थर्टी परसेंट वेटेज है और यहाँ पे सिक्सटी मार्क्स में क्या आएगा वो भी यहाँ पे दिया हुआ है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से रिलेटेड ट्वेंटी, इंफ्रा सपोर्ट से रिलेटेड, नेटवर्किंग, क्लाउड ऑपरेशन। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, अभी अब मिस ना होने दें। Fourteen of October last date है, उससे पहले फॉर्म फिल कर लें और इसकी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करें। आई ixamBee के पास इसका कोर्स मिल जाएगा तो आप उस कोर्स को अवेल कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छी बना सकते हैं। So this is all for today. Thank you everyone for watching this video and have a great day ahead.